Welcome to Tez Education. Vyapam द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षाओं में जो प्रश्न बार बार पूछे गए हैं, ऐसे प्रश्न हम एमपी जीके और इंडिया जीके के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। कई प्रश्न तो एमपी जीके के ऐसे आपको मिलेंगे और इंडिया जीके के जो बार बार रिपीट होते रहते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि कौन से वर्ष में सर सी वी रमन को भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? सबसे पहला विकल्प सन उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ बत्तीस में, उन्नीस सौ तीस या उन्नीस सौ तैंतीस। तो भाई उन्नीस सौ तीस में भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था सी वी रमन जी को। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र के राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताइए जो मध्य प्रदेश में समान नाम वाले एक अन्य राष्ट्रीय उद्यान के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो ऐसे राष्ट्रीय उद्यान का नाम है जो कि समान नाम वाले अन्य राष्ट्रीय उद्यान के साथ सीमा साझा करता है जो मध्य प्रदेश में है। नाम है पेंच राष्ट्रीय उद्यान। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है यह मध्य प्रदेश के सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में स्थित है। प्रश्न है कि कौन सा एक प्रोटीन है जो मानव शरीर में पाया जाता है? केवल कोलेजन या फिर हीमोग्लोबिन या फिर इंसुलिन या फिर ये तीनों ही मानव शरीर में पाए जाते हैं। तो भाई कोलेजन, हीमोग्लोबिन और इंसुलिन ये सभी के सभी प्रोटीन हैं जो मानव शरीर में पाए जाते हैं। इस दैट क्लियर? विकल्प डी इसका सही जवाब होगा। और प्रोटीन जो रहती है, प्रोटीन का मुख्य कार्य शरीर की आधारभूत संरचना की स्थापना करना होता है। प्रश्न है कि मध्य भारत में हीरों का खनन कहाँ पर होता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो हमेशा याद रखिएगा मध्य भारत में हीरों का खनन पन्ना में होता है। ओके, पन्ना भारत में स्थित एक नगर है जो कि हीरों के खनन के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो हमेशा याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हर वर्ष 21 जून को मनाया जाता है। और पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया? तो पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून 2015 को मनाया गया था, ठीक आज से पाँच साल पहले। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान कब स्वीकृत किया गया था? देखिए मैं स्वीकृत होने की बात कर रहा हूँ। ओके, तो स्वीकृत किया गया था भारतीय संविधान संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ओके, संविधान सभा द्वारा यह पारित किया गया था और 26 जनवरी 1950 को यह प्रभावी हुआ था। Is that clear? और 26 नवंबर भारत के संविधान दिवस के रूप में भी घोषित किया घोषित किया गया, जबकि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। कभी भी पूछ ले कि भारत के संविधान दिवस के रूप में कब मनाया जाता है, तो संविधान दिवस 26 नवंबर को, और 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुआ तो 26 जनवरी को क्या है, गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। प्रश्न है, राजीव गांधी की हत्या कहाँ पर हुई थी? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो राजीव गांधी की हत्या हुई कहाँ पर भाई? इसका सही जवाब है पेरुम्बुदुर। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। और राजीव गांधी भारत के सातवें प्रधानमंत्री थे। ओके, अगला प्रश्न है, और उन्नीस सौ इक्यानवे के आम चुनाव में प्रचार के दौरान इनकी एक बम विस्फोट में हत्या हुई थी। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश से विभाजित होने के बाद राज्य का गठन किया गया था। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किया गया था मध्य प्रदेश से विभाजित होकर, या झारखंड या बिहार या उत्तराखंड। तो आसान सा प्रश्न है भाई, छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किया गया था मध्य प्रदेश से विभाजित होकर, और कब किया गया? एक नवंबर वर्ष 2000 में यह गठन किया गया था। प्रश्न है कि उदयगिरी की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो हमेशा याद रखिएगा कि उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में स्थित हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। कभी प्रश्न पूछ ले उदयगिरी में कुल कितनी गुफाएं हैं, तो उदयगिरी में कुल 20 गुफाएं हैं जो कि चौथी और पांचवी शताब्दी से संबंधित हैं, सदी से। अगला प्रश्न है, रतलाम किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हमेशा याद रखिएगा कि जो रतलाम है वह मालवा क्षेत्र का एक जिला है, और यह किस लिए भाई, क्यों प्रसिद्ध है? सोने के लिए प्रसिद्ध है और सेब के लिए प्रसिद्ध है। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। देखिए ये जो रतलाम है वो नगर सेब के लिए, सोना सट्टा के लिए, मावा, साड़ी, समोसा, कचौरी के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, राजगद्दी एवं राजबाड़ा में किसकी आदमकद आकार की मूर्ति है? तो राजगद्दी एवं राजबाड़ा में महारानी अहिल्याबाई की, किसकी? अहिल्याबाई होलकर की मूर्ति है। अगला प्रश्न है, दमोह में पहाड़ी किला कहाँ पर स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो हमेशा याद रखिएगा कि दमोह में पहाड़ी किला स्थित है सिंगौरगढ़ में। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो हमेशा याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय स्थित है अमरकंटक अनूपपुर में। कहाँ पर? अमरकंटक अनूपपुर जिला। Is that clear? अगला प्रश्न है, जब उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप जीता गया था तब भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने जब विश्व कप जीता उस समय भारतीय टीम के कप्तान थे कपिल देव। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के नाखून कला एवं नाखून पेंटिंग के लिए प्रसिद्ध है और इसी ने उन्हें पेटेंट प्राप्त है। तो नाखून कला और नाखून पेंटिंग में कौन प्रसिद्ध हैं और ये मध्य प्रदेश के भी हैं? जिसका सही जवाब है बाजिद खान। ओके, बाजिद खान मध्य प्रदेश के मंदसौर से हैं। ओके, और यह नाखून पर जो है पेंटिंग करते हैं, इसमें उन्हें पेटेंट भी प्राप्त है। बाजिद खान। अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो भाई सरदार सरोवर बांध बनाया गया है नर्मदा नदी पर। विकल्प ए इसका सही जवाब। अगला प्रश्न है, बाघ की गुफाएं कौन से जिले में स्थित हैं? आसान सा प्रश्न है भाई। तो बाघ की जो गुफाएं हैं वे धार जिले में हैं। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में पहला जलाभिषेक अभियान कब शुरू किया गया था? तो मध्य प्रदेश में पहला जल अभिषेक अभियान शुरू किया गया था वर्ष 2006 में। प्रश्न है कि निम्नलिखित हड्डियों में से कौन सी मानव कंठ की हड्डी है? कपाल, टिबिया, त्रिकोष्ठ या एटलस? तो मानव कंठ की इनमें से हड्डी है एटलस। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय न्यूज़ प्रिंट एवं पेपर मिल्स लिमिटेड ने 1955 में उत्पादन शुरू किया था, यह कौन से राज्य में स्थित है? अरे भैया यह स्थित है मध्य प्रदेश में। विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार की ग्रामीण विद्युतीकरण योजना है? तो भारत सरकार की ग्रामीण विद्युतीकरण योजना है D D U G J Y. Okay, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, विश्व खाद्य दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? जैसे हमने देखा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को वर्ष 2005 से मनाया जा रहा है। ओके, इसी तरह विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को हर वर्ष मनाया जाता है। प्रश्न है कि लो कोर्बुजिए ने किस भारतीय शहर को डिजाइन करने में भारत सरकार की सहायता की? इसका सही जवाब है विकल्प सी चंडीगढ़। चंडीगढ़ को डिजाइन करने में ली कोर्बुजिए ने सहायता की।
प्रश्न है कि संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? तो संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष नियुक्त किए जाते हैं लोकसभा के वक्ता के द्वारा। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, महापरिनिर्वाण मंदिर कहाँ पर स्थित है? हमेशा याद रखिएगा कि महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है कुशीनगर में। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश का Sanjay Gandhi thermal power station कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश का Sanjay Gandhi thermal power station स्थित है उमरिया में। प्रश्न है कि रायसेन जिले में स्थित प्रसिद्ध शिव मंदिर कहाँ पर है? तो रायसेन जिले का जो शिव मंदिर है वह भोजपुर में है। तो विकल्प सी इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि जोगिया चट्टान चार मूर्ति कहाँ पर स्थित है? तो जोगिया चट्टान चार मूर्ति स्थित है जबलपुर में। विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, नर्मदा और सोन नदियों के उद्गम का नाम बताइएगा। तो नर्मदा और सोन नदियों का उद्गम है अमरकंटक। विकल्प ए इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि भोपाल में स्थित सबसे बड़ी मस्जिद का नाम क्या है? तो भोपाल में स्थित सबसे बड़ी मस्जिद का नाम है ताज उल मस्जिद और इस मस्जिद का निर्माण मुगल शासक बहादुर शाह जफर ने कराया। प्रश्न है कि स्वामी विवेकानंद किसके मुख्य शिष्य थे? तो हमेशा याद रखिएगा कि स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस के मुख्य शिष्य थे। प्रश्न के अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन थी? तो अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला थी कल्पना चावला। विकल्प बी इसका सही जवाब है। तो कई प्रश्न आपको रिपीटेड मिलेंगे। ओके, जय प्रश्न क्रमांक बीस है, प्रश्न क्रमांक उन्नीस भी रिपीटेड, अठारह भी रिपीटेड है। ओके, तो कई प्रश्न इसी तरह से रिपीट होते हैं। ये प्रश्न अलग अलग पूछा गया, नर्मदा का उद्गम स्थल कौन सा है, ओके, सोन नदी का उद्गम स्थल कौन सा है। तो प्रश्न काफ़ी रिपीट होते हैं। आप बने रहें Tez Education के साथ इसी तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न देखने के लिए।